पाप ग्रह शांत कैसे किए जाएं, पाप ग्रहों की शांति नवरात्र में कैसे होगी, ये समझेंगे। लेकिन उसके पहले ये जान लेते हैं कि आखिर पाप ग्रह होते कौन हैं ज्योतिष में और पाप ग्रहों का प्रभाव कैसा होता है, इफेक्ट कैसा होता है। देखिए, ज्योतिष में मुख्य रूप से तीन पाप ग्रह माने गए हैं, shani, राहु और केतु। सूर्य और मंगल को भी लोग पाप ग्रह कहते हैं, लेकिन सूर्य और मंगल पाप ग्रह नहीं हैं। सूर्य और मंगल क्रूर ग्रह हैं। तो shani, राहु और केतु पाप ग्रह हैं और ये तीनों ग्रह अगर kundli में गड़बड़ हो तो हमारे जीवन में निगेटिव प्रभाव पैदा करते हैं। इनका प्रभाव और ये ग्रह हमारे अंदर कहीं ना कहीं छुपे होते हैं, मौजूद होते हैं और समय पड़ने पर ये बाहर आ जाते हैं, इनका प्रभाव बाहर आ जाता है। इसलिए ये बात समझे रहिए कि हमेशा ही इन पाप ग्रहों को नियंत्रित करने का प्रयास करना चाहिए। shani, राहु और केतु kundli में कितने भी अच्छे क्यों ना हो, अगर इनकी दशा चले तो किसी न किसी तरह की दिक्कत ये जरूर पैदा करते हैं, किसी न किसी तरह की समस्या जरूर देते हैं। और इन पाप ग्रहों को अगर आप शांत नहीं रखेंगे तो ये पाप ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा में आपके लिए समस्या पैदा करेंगे। कैसे इन्हें शांत करें? नवरात्रि में देवी की कृपा से कैसे इन्हें शांत करें, इस विषय को समझें। उसके पहले ये जानते हैं कि आखिर देवी की कृपा से, मां दुर्गा की कृपा से किस प्रकार पाप ग्रहों का नाश हो जाता है, किस प्रकार पाप ग्रह आपके शांत हो जाते हैं। देखिए, देवी के अंदर, मां दुर्गा के अंदर समस्त देवी देवताओं की शक्ति समाहित है। ये बात हम सब जानते हैं कि मां दुर्गा सारे देवी देवताओं के कंबाइंड एफर्ट से, उनके तेजस तत्व से प्रकट हुई थी। तो सारे देवी देवताओं की जो शक्ति है वो मां दुर्गा के अंदर समाहित है, देवी के अंदर समाहित है। दुनिया में हर चीज के पीछे की शक्ति के पीछे देवी का ही हाथ होता है। ऐसा जानते हैं ना हम लोग, देवी की पूजा को शक्ति पूजा भी कहते हैं। कहते इसीलिए हैं कि ताकत किसी भी चीज की हो, शक्ति किसी भी चीज की हो, उसके पीछे देवी का ही हाथ होता है।
ग्रहों नक्षत्रों की शक्ति भी देवी की कृपा से बनी रहती है और देवी की कृपा से इसका प्रभाव आपको जीवन में दिखाई देता है। अब चूंकि शक्ति का कारण ही देवी हैं, शक्ति का स्रोत ही देवी हैं, इसीलिए किसी भी ग्रह को, किसी भी ग्रह की ताकत को देवी की कृपा से नियंत्रित किया जा सकता है। कोई भी ग्रह हो, अच्छा हो या बुरा हो, अगर जीवन में अशुभ प्रभाव दे रहा है तो देवी की पूजा करके, देवी की कृपा पा करके आप उस ग्रह को बहुत आसानी से नियंत्रित कर सकते हैं। पहला जो पाप ग्रह है उसे कहते हैं सैटर्न, यानी कहते हैं शनि। अगर शनि kundli में निगेटिव है, शनि की दशा अंतरदशा चल रही है, या शनि की वजह से आप जीवन में समस्याओं का सामना कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि शनि की शांति की जाए, तो क्या उपाय करें जिससे शनि शांत हो जाए? शनि को शांत करने के लिए माता के काली स्वरूप की उपासना करनी चाहिए। माता के दो पार्ट है ना, एक नवदुर्गा का स्वरूप है जिसकी हम नवरात्रि में पूजा करते हैं, और एक तंत्र साधना का स्वरूप है जिसको 10 महाविद्या कहते हैं। 10 महाविद्या में जो पहला स्वरूप है वो मां काली का है। तो माता के काली स्वरूप की उपासना करनी चाहिए इसी 10 महाविद्या वाली माता काली की शनि की शांति के लिए। कैसे करेंगे? मां काली के सामने एक बड़ा सा घी का दीपक जलाएं। इसके बाद माता को या तो नीले फूल अर्पित करें या लौंग अर्पित करें। दो लौंग अर्पित करें, उससे भी काम चलेगा, नहीं तो अगर नीला फूल उपलब्ध हो जाए तो नीला फूल अर्पित करें। साथ ही साथ माता काली के चरणों में एक लोहे का छल्ला भी अर्पित करें। पहले माता काली के मंत्र का जप करें, कम से कम 108 बार एक माला। मंत्र होगा ओम क्रीं कालिकायै नमः। ओम क्रीं कालिकायै नमः। इस मंत्र का कम से कम 108 बार जप करें। इसके बाद शनि के मंत्र का जप करें। जितने बार मां काली का मंत्र जपा है, अगर एक माला जपा है तो एक माला, अगर 10 माला जपा है तो 10 माला शनि के मंत्र का जप करेंगे। मंत्र होगा ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनैश्चराय नमः। इस मंत्र का जप करना चाहिए।
इसके बाद माता काली से प्रार्थना करिए कि जो शनि संबंधी समस्या आपके जीवन में है वो दूर हो जाए। और माता को जो लोहे का छल्ला आपने अर्पित किया है, इसको राइट हैंड में दाहिने हाथ में या लेफ्ट हैंड में बाएं हाथ की मिडिल फिंगर में धारण कर लें। जब तक ये छल्ला आपकी अंगुलियों में रहेगा, शनि संबंधी समस्या आपको परेशान नहीं करेगी। और ये प्रयोग आप नवरात्रि में किसी भी दिन कर सकते हैं, खास तौर से नवरात्रि में किसी रात के समय या किसी भी शाम के समय अगर आप ये प्रयोग करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सामान्य रूप से शनिवार को मां काली को अगर आप लौंग अर्पित करें तो शनि की शांति होती है। यानी शनि को आप शांत रखना चाहते हैं, शनि को बैलेंस करना चाहते हैं, तो एक टोटका, एक छोटा सा उपाय हर शनिवार को कर सकते हैं। दो लौंग मां काली को हर शनिवार की शाम को अर्पित करिए और इसे प्रसाद रूप में ग्रहण करिए। शनि संबंधी जो दिक्कतें आपके जीवन में हैं वो दिक्कतें दूर हो जाएंगी।